गुद मामिंग स्टुडेंट्स, I am सुनीता मरूडा for class nursery and today we are going to learn subject हेंदे इस स्टुडेंट इस से कहले आप OO पढ़ चुकेंगे, आज आप पढ़ेंगे REE क्या पढ़ेंगे? REE, REE से क्या होता है? REE से RISHE तो इस तरह से आज आप क्या लिखेंगे? REE यह है आपका REE, क्या है यह? REE पहले आपने Statistic Music हिसनी है, फिर इसमें इस तरह से आपने इसको लिखना है क्या है REE? क्या है REE? जैसे आपने यह लिखना है, वैसे आपने यहाँ पे भी REE लिखना है और REE से क्या होका है? REE से RISHE यह है इसी तरह से आप यहाँ पे भी REE से RISHE क्या है REE? क्या है REE? क्या है REE? REE से RISHE जैसे यह लिखना है, ऐसी आपने पे भी क्या लिखेंगे? REE REE से RISHE क्या है? REE से RISHE जब आपका यह REE टर्वर पूरा हो जाएगा, उसके बाद आप यहाँ पे पिक्चर बनाएंगे इसी की पिक्चर है? RISHE की पिक्चर है और इसमें आप जो यह RISHE बना है इसमें आप इसके फेस में ऐसी कलर करेंगे जो इसके इन कलर होता है इस तरह से आप अपने कलर से इसको फिल कर सकते हैं यह है आपका REE से RISHE इस तरह से आप इसमें और यहाँ पे आप क्या करेंगे? यलो कलर करेंगे इस तरह से इसमें आप अपनी नौट मूपे भी कलर हील करेंगे और इसको अच्छे ढंसे कलर कर देंगे क्या है यह? REE से RISHE क्या है? REE से RISHE जब आप इसको कलर कर देंगे REE से RISHE की पिक्चर बन जाएगी फिर आपका रिटर्न बन हो जाएगा तो इसके बात क्या करेंगे? लाब न करेंगे और इस तरह से पढ़ेंगे यह क्या है? REE अब आप इसको पिक्चर के माधने से पढ़ेंगे जैसे REE से RISHE इस तरह से आप अग्मी नाट बुक में गोड राइटिम में लिखेंगे पिक्चर बनाएगे इसमें कलर प्रिल करेंगे और उसके बाद रीड करेंगे और लर्न करेंगे यह डिए और добहाए अजयो में लिखेंगे गीडर्डneten